हेलो दोस्तों, ipl 2019 में बेंगलुरु और पंजाब का match आज। दो साल से रॉयल चैलेंजर्स को हरा नहीं पाए हैं किंग्स। indian premier league के बारहवें सीजन का बयालीसवां मुकाबला आज रात आठ बजे से एम चिन्नास्वामी स्टेडियम पर रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और किंग्स इलेवन पंजाब के बीच खेला जाएगा। और इस सीजन में दोनों के बीच ये दूसरा मुकाबला है। तेरह मई को I S Bindra stadium पर हुए पहले मुकाबले में बेंगलुरु ने पंजाब के खिलाफ आठ विकेट से जीत हासिल की। पंजाब ने बेंगलुरु के खिलाफ आखिरी बार 6 मई 2017 को जीत हासिल की थी। उसके बाद से दोनों के बीच तीन match खेले गए, तीनों में बेंगलुरु की टीम जीत हासिल करने में सफल रही है। पिछले साल बेंगलुरु ने दोनों match पंजाब को हराए थे। ipl में दोनों के बीच अब तक 23 match हुए हैं और इनमें से बेंगलुरु ने 11 और पंजाब ने 12 match जीतने में सफलता प्राप्त की है। एम चिन्नास्वामी स्टेडियम पर दोनों के बीच 10 match हुए हैं और इनमें से दोनों टीमों ने 5-5 match जीते हैं। इस सीजन की अगर बात करें तो बेंगलुरु की टीम ने 10 में से 3 match जीते हैं, जबकि 7 में उसे हार झेलनी पड़ी है। वही 6 अंक लेकर तालिका में आखिरी नंबर पर है। अब उसे प्लेऑफ में पहुंचने के लिए अपने सभी match जीतने होंगे। वही अगर बात करें पंजाब की, तो पंजाब की टीम ने 10 में से 5 match जीते हैं और 5 match हारे हैं और इसी के साथ 10 अंकों के साथ वो पांचवें नंबर पर है। उसकी स्थिति भी अच्छी नहीं है। उसे भी प्लेऑफ में बने रहने के लिए बाकी बचे 4 में से 3 match जीतने जरूरी है। तो दोस्तों, आज का match कौन सी टीम जीतेगी, हमें वीडियो के कमेंट में जरूर बताएं।
इस खबर में अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप, फेसबुक पर शेयर जरूर करें। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको मिल सके हमारे हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले। धन्यवाद।